मुल्टिप्लिकेशन दिविजिन उसका एक्साइज करेगे 5.1 तो फर्स हम देखो क्या दिया हुएं fill in the blanks using property of multiplication हमें क्या करना है blanks को fill करना है using property multiplication की तो फर्स हम देखो क्या है 8695 multiply by 1 तो देखो इसको 1 से multiply करना क्या आएगा तो हम किसी भी number को अगर 1 से multiply करते हैं तो same क्या आता है वही number आता है तो यहां पर क्या आएगा से, वही नंबर आएगा next क्या देखो, 3496, multiply by 1000 यह क्या करना, इसको 1000 से multiply करना है, तो पहले हम 1 से multiply करेंगे इसको तो पता है कि 1 से हम किसी number को multiply करते हैं, से, वही आएगा number और भी यह दो 3 zeros है हम उसको क्या करेंगे इसके right side में put कर देंगे यह हमारा sum होस है next देखो क्या है 68,321 multiply by 100 क्या है 68,000 इसको हमें multiply करना 100 तो पहले हम 1 से multiply करेंगे तो क्या है कि 68,321 और फिर यह 2 zeros को है हम इसके right side में put कर देंगे next क्या है 7,355 multiply by 10 क्या है हमें 7,355 को ऐसे किसे multiply करें कि यह आए हमारा तो स्टेंट से के last में देखो कितनी zeros है 3 zeros है तो 3 zeros 1000 तो हम अगर इसको 1000 से multiply करेंगे तो यह हमारा number आएगा next question देखो 2124 multiply by 1 हमें क्या करना है 2124 को multiply करना है 1 से तो स्टेंट्स आपको पता है कि हम किसी भी number को 1 से multiply करेंगे तो सेम क्या आएगा वर ही आएगा तो हमें आपको क्या लिगेंगे 2124 तो स्टेंट्स आपको फर्स पार्ट यह सभी question क्या है ऐसे ही next part क्या देखो find the product यह में क्या करना है product find out करना है तो first question क्या है 8570 को हमें multiply करना है 700 से तो पहले हम 7 की multiply करेंगे इससे 7 0 जा 0 7 7 जा 49 9 4 क्या हुआ carry 7 5 जा 35 35 plus 4 39 9 3 carry 7 8 जा 56 56 plus 3 59 अब क्या करेंगे हम तो हमारे 2 zeros रहे गई उनको हमें क्या करेंगे इसके right side में ऐसे put कर देंगे question cmr pass जो question हो solve हो जाएगा second question देखो क्या है 42,862 multiply by 800 तो पहले 8 से multiply करेंगे हम इसको 8 2 जा 16 6 1 carry 8 6 जा 48 plus 1 49 का 9 4 carry 8 8 जा 8 8 जा 64 64 plus 4 68 8 6 क्या होगा carry 8 जा 16 16 plus 6 22 22 का 2 2 क्या होगा carry 8 4 जा 32 32 plus 2 34 और फिर क्या करेंगे हमें 2 zeros को इसके right side में put कर देंगे since next sum क्या है 19,631 multiply by 500 तो 5 से हम multiply करेंगे इसको 5 जा 5 5 5 3 जा 15 15 का 5 1 क्या होगा carry 5 6 जा 30 30 plus 1 31 का 1 3 carry 5 9 जा 45 45 plus 3 48 48 का 8 4 carry 5 1 जा 5 5 plus 4 9 जा 5 जा 9 जा फिर इन 2 zeros को हम इसके right side में put करेंगे next देखो 6,255 को multiply करना हमें 4 से तो पहले 4 से multiply करेंगे हम इसको 5 4 5 जा 20 का 0 2 carry 4 5 जा 20 20 plus 2 22 का 2 2 फिर carry 4 2 जा 8 8 plus 2 10 10 की 0 1 carry 4 6 जा 24 plus 1 25 जा जा 20 जा 20 जा 20 को हम इसके right side में put करेंगे next क्या है 2,678 multiply by 7,000 तो पहले 7 से multiply करेंगे 7 8 जा 56 का 6 5 carry 7 7 जा 49 49 plus 5 49 में हम 5 add करेंगे तो जिना आएगा 54 54 का 4 5 carry 7 6 जा 42 42 plus 5 47 47 7 4 carry 7 2 जा 14 plus 4 18 जा जा 3 0 जिसमीं इन तीनों को हमें right side में ऐसे put करेंगे next क्या है 6,302 multiply by 8,000 तो 8 से multiply करेंगे पहले इनको 8 जा 16 8 3 जा 24 का 4 2 क्या होगा carry 8 6 जा 48 plus 2 50 30 और 30 इसको हम यहां पे ऐसे put कर देंगे ओक्यू तो आपके 5 पॉंट 1 एक्साज यहां पे complete होती है अगर आपको यह हमारी वीडियो पसंद आई हो like and share करें और मारी यूटूब चैनल SDS को सुस्क्राइब करें थैंक यू